सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे वी के आंखों में आंसू आ गया था एंड jungkook ने उनके हाथों को थामा हुआ था एंड उनको ये एहसास दिला रहे थे कि वो अकेले नहीं हैं, हम सभी लोग आपके साथ हैं। सो वीडियो को लास्ट तक देखना है ना, आपको पता चल जाएगा कि, अ, you know BTS सिर्फ एक के-पॉप बैंड नहीं है, BTS एक फैमिली है। BTS के जितने भी मेंबर्स हैं वो एक ब्रदरहुड है एंड कितना ज़्यादा लव करते हैं वो एक दूसरे को। सो, जैसे ही permission to dance on stage start हुआ ना, तो Jin, R M, Suga, J Hope, Jimin, V and Jungkook ये सभी you know उस ऑनलाइन कॉन्सर्ट में दिखाई दिए, अ, जो कि एक ऑनलाइन कॉन्सर्ट था एंड जहाँ पे you know एक भी फैंस नहीं थे, अ, because ये ऑनलाइन था एंड अभी पैंडेमिक की वजह से you know offline concert नहीं करवाया जा रहा एंड ये कॉन्सर्ट you know एक साल के बाद हुआ था, तो सभी आर्मीज़ बहुत ज़्यादा हैप्पी थे इसके लिए एंड बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। तो जैसे ही कॉन्सर्ट स्टार्ट हुआ था, ट्वेंटी ट्वेंटी का जो you know super hit song था डायनामाइट, इससे कॉन्सर्ट स्टार्ट हुआ। उसके बाद जितने भी सॉन्ग्स थे BTS के उस पर सभी मेंबर्स ने परफॉर्म किया, like butter, fire, fake love, है ना, जितने भी सॉन्ग्स थे। एंड you know we को डॉक्टर ने सलाह दी हुई थी कि वो सीट पे बैठ के ही परफॉर्म करेंगे, बिकॉज जैसा मैंने आपको you know प्रीवियस वीडियो में बताया था कि, अ, वी को you know काफ पेन, अ, हो रहा था, उनको चोट मोच आ गई थी। तो आपने अगर उस वीडियो को नहीं देखा है तो देख लेना। एंड वी की एनर्जी वहाँ पे साफ दिखाई दे रही थी कि वो कितने ज़्यादा इमोशनल थे। गाइस मैं आपको बता दूं कि उस परफॉर्मेंस के कुछ हाईलाइट भी किए गए, जहाँ पे ये दिखाया गया कि जिमिन के you know, um, epic dance moves को दिखाया गया है ना, परमिशन टू डांस के फाइनल, uh, डांस को दिखाया गया। एंड सबसे मेन चीज़ जो उसमें दिखाई गई, BTS का you know ब्रदरहुड दिखाया गया है ना ऑन द स्टेज पे। एंड यस, स्पेशली jungkook ने जो वी का हाथ थामा हुआ था ना, इसको दिखाया गया। एंड इस चीज़ को जितने भी आर्मीज थे बहुत ज़्यादा उन्होंने शेयर किया हर social media like Twitter, Instagram, सभी जगह पे, है ना। एंड जिस, अ, गेस्चर में वी भी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल दिखाई दे रहे थे। गाइस मैं आपको बता दूं कि आर्मीज़ ने नोटिस किया कि, अ, वी ना अपने आंसुओं को छुपाने की, अपने आंसुओं को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे थे ऑन द स्टेज, स्टेज पे ही। You know स्टिल, अ, जब वो एक पावर, पावरफुल परफॉर्मेंस दे रहे थे ना अपने वोकल से, सिंगिंग से, तब वो अपने आंसुओं को छुपाने की कोशिश कर रहे थे बिकॉज ना वो डांस एंड कोरियोग्राफी नहीं कर पा रहे थे। सो, uh, कितने ज़्यादा उस उनको वी को इस चीज़ का दुख हो रहा था कि वो परफॉर्म नहीं कर पा रहे थे। ओ my God, like seriously उनको कितना ज़्यादा दुख हो रहा था कि वो अपनी आर्मीज़ के लिए परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। इवन इतना ही नहीं गाइस, उन्होंने व्यूअर्स पे शेयर भी किया था, माफ़ी मांगी थी अपनी आर्मीज़ से। उन्होंने बोला कि मुझे पता है आप लोगों ने बहुत एक्सपेंसिव टिकट लिया एंड मैं वहाँ पे आप लोगों के लिए परफॉर्म नहीं कर पाया। एंड जिसके बाद जितने भी आर्मीज़ थे वो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गए एंड उन्होंने ट्विटर, इंस्टा, जितने भी सोशल मीडिया थे ना उनके, अम, उनके यूज़ से वी को ये बात बताने की कोशिश की कि वी हम सभी आर्मीज़ को आप पे बहुत ज़्यादा प्राउड है कि आप हम लोगों के लिए इतना ज़्यादा सोचते हो, आप हम लोगों को इतना ज़्यादा लव करते हो। तो आप मुझे कमेंट में बताओ गाइस कि आप वी को क्या मैसेज देना चाहते हो। Thank you for watching this video, bye, take care.